नमस्कार, मैं हूं HARISH PARASHAR। अब तक आपने सुना कि भगवान शंकर शिवाड़ में बारहवें ज्योतिर्लिंग के रूप में कैसे अवस्थित हुए। आज मैं आपको बताता हूं इस पावन धरा के चारों दिशाओं के चार दरवाजों की कथा। देश भर में प्रमुख देवालय आमतौर पे ऐसे स्थानों पर होते जहां आदमी की पहुंच आसान नहीं होती। किसी भी धर्मावलंबी आराधना स्थलों को देख लें, उन सब जगह प्रतिमाओं के किस्से चमत्कार भरे हैं। ऐसी ऐसी जगह जहां इंसान की पहुंच आसान नहीं होती। कोई जमाना था जब घुश्मेश्वर महादेव के दर्शन के लिए भी दुर्गम राह पार करके आना होता था। ये क्षेत्र शिवालय सरोवर से भी आगे लंबे चौड़े क्षेत्र में फैला हुआ था। शिवपुराण कोटि रुद्र संहिता के अध्याय 33 में जिक्र है कि घुश्मेश्वर ज्योतिर्लिंग के दक्षिण दिशा में देवत्व गुणों वाला देवगिरी पर्वत है जो श्वेत पाषाण युक्त है। जी हाँ, आज जो ज्योतिर्लिंग अवस्थित है, अगर किसी ने प्रतिष्ठित किया होता तो शायद इन्हीं श्वेत पाषाणों की तरह होता, लेकिन ये स्वयंभू ज्योतिर्लिंग जिस शिला का है वैसी शिला आसपास कहीं भी नहीं है। ऐसे में घुश्मेश्वर ज्योतिर्लिंग के प्राकट्य पर किसी को कोई संदेह नहीं होना चाहिए। अब मैं आपको उन चार दरवाजों की बात बताता हूं जिनका उल्लेख प्राचीन ग्रंथ घुश्मेश्वर महात्म्य में मिलता है। शिवाड़ के चारों तरफ आज जो गांव बसे हैं वे ही इन दरवाजों के अपभ्रंश नाम हो गए हैं। शिवालय का पूर्वी द्वार सर्वसर्प द्वार था, जहां आज सारसोप गांव है। यहां से बरसों तक भैरव का रूप धारण कर एक व्यक्ति नियमित घुश्मेश्वर महादेव के दर्शनार्थ आता था। उत्तर में वृषभ द्वार है, जहां शिव के वाहन नंदी का वास था। वृषभ द्वार की जगह आज बहड़ गांव मौजूद है। पश्चिम द्वार नाट्यशाला द्वार के रूप में जाना जाता था। यहाँ शिव के गण नट रहते थे। ये गांव अब नटवाड़ा हो गया है और समीप ही नट जाति के लोग आज भी यहाँ रहते हैं। दक्षिण में ईश्वर द्वार का उल्लेख घुश्मेश्वर महात्म्य में है, में है। यहाँ आज ईसरदा गांव है, जिसका जयपुर राजघराने से नजदीकी रिश्ता रहा। पिछली सदी तक घुश्मेश्वर महादेव मंदिर परिसर के चारों ओर घना जंगल था। बुजुर्ग बताते हैं कि शेर बघेरे तक यहाँ विचरण करते दिख जाते थे। शिव की अनुकंपा ही कहेंगे कि इन जंगली जानवरों ने कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। शिवालय क्षेत्र के परिधि में बसे चार घने जंगलों की जो कमोबेश रूप में आज भी मौजूद है, मैं आपको उनकी जानकारी देता हूँ। मेरे अग्रज शिवाड़ के इतिहास के जानकार पंडित पुरुषोत्तम शर्मा बताते हैं कि घुश्मेश्वर ज्योतिर्लिंग के क्षेत्र में एक तरफ कदम का वन था, जहां केमला नामक गांव है और आज भी कदम के घने जंगल है। समीप के मंडावर गांव का जुड़ाव मंदार वन से था। मंदार यानी आंख। मंडावर में आज भी आंकड़ों का घना क्षेत्र है। ईसरदा स्टेशन के तत्काल बाद जयपुर की ओर अगला रेलवे स्टेशन सिरस आता है। यहाँ कभी सुरसर सरोवर था जो अब नाले में तब्दील हो गया है। इसके किनारे तुलसी के पौधों का घना जंगल था। वहीं चौथ का बरवाड़ा से पहले के स्टेशन सुरेली पर बिल्व पत्रों का वन था। ये सब स्थल अपभ्रंश होकर आज भी शिवालय धाम के चारों ओर मौजूद है।
शिवालय धाम से जुड़ी कथाएं सचमुच खजाने से भरी है, लेकिन कल मैं आपको बताऊंगा कि इस पौराणिक मंदिर की ख्याति को सुनकर आक्रांता महमूद गजनवी ने भी लूटपाट की थी। आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।